ये पांच आत्ते फोरन बदर डाले आपकी सफलता की रहा में रुकावट बन सकती हैं किसी भी व्यक्ति की जीवन की सफलता उसके मेहनत और नजरिये पर निर्भर होती है कई लोग काम शुरू होने से पहले उसके अंजाम से इतना डर जाते हैं कि वे पहले ही गुटने टेक देते हैं वहीं कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो कड़ी मेहनत करने से बिल्कुल भी नहीं डरते हैं ऐसे ही कुछ आते होती हैं जो व्यक्ति को सफल बनाती है या व्यक्ति बुरी आत्तों की वज़े से ऐसफल हो जाता है तो आईए जानते हैं उन आत्तों के बारे में जो आपको ऐसफल बना सकती है नमबर एक असंबव कहने की आदत कुछ लोग किसी भी काम को करने से पहले ही धारना बना लेते हैं कि यह काम असंबव या इंपोसिबल है इस कारण वे उस काम को नहीं कर पाते हैं कहते हैं कि इंसान के लिए कोई भी काम इंपोसिबल नहीं है इसलिए इंपोसिबल सब्द को अपने जीवन से निकाल कर फेक देना चाहिए नमबर दो अतीत में जाने वाली आदत शायद ही ऐसा कोई हो जिसके जीवन के अतीत में कोई एपर ये घटना ना घटी हो लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि पुरानी ऐसफलताओं को सोच कर भविशे खराब कर ले हमें पुरानी ऐसफलताओं से सीख लेकर आगे बढ़ना चाहिए जीवन में एक ऐसा पल आता है जब उसे किसी एक चीज को चुनना पड़ता है और थोड़ा रिस्क लेना होता है अगर आप छोटी चीजों से में भी जीवन में रिस्क नहीं ले सकते तो आप जीवन में सफलता का स्वात कभी नहीं चप सकते है ध्यान रखे जोखिम लेना और पागलपन में फर्क होता है इसलिए जोखिम उठाएं लेकिन पागलपन ना करें नमबर चार नाकारात्मक रहने की आदत कई लोग छोटी छोटी बातों में भी कमी निकालते हैं वे हमेशा नाकारात्मक ही सोचते हैं अगर आप साकारात्मक नहीं सोचेंगे तो जीवन में भी सफल नहीं हो पाएंगे जीवन में जो व्यक्ति साकारात्मक विचारधाराओं के साथ जीता है वे हमेशा सफल होता है कई लोगों की आदत होती है कि दूसरों की कमी निकालना ऐसे व्यक्ति जीवन में कभी सफल नहीं हो सकते अगर सफल बनना है तो इंसान को दूसरों की कमी देखने के बजाए अपनी खामियों पर ध्यान देने की जरूरत है तो दोस्तों अपनी यादते बदलने ताकि आपको जीवन में सफलना होना पड़े वीडियो की जानकारी कैसे लगी कॉमेंट करके जरूर बताईएगा वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद